Hello Dosto welcome back to apps update YouTube channel. दोस्तों आज मैं आपको bataunga अगर आप Mobile यूज़ करते हो तो आपके Mobile से कैसे आप घर बैठे ऑनलाइन से कैसे voter id apply कर सकते हो। दोस्तों अगर आप 18 प्लस हो गए हो, 18 साल से ऊपर हो गया है, तो आपको voter id पे आपका नाम नहीं है तो voter id card कैसे बना सकते हो और उसमें कैसे apply कर सकते हो, वो भी घर बैठे Mobile से। तो आज मैं इस video में bataunga, तो आपको इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है, तो आप भी voter id apply कर सकते हो, वो भी कार्ड आ जाएगा, बाई पोस्ट आएगा। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही इस यूट्यूब चैनल ऐप्स अपडेट पे। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट के चलो देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों जैसे कि अभी मैं मेरे फ़ोन पे आ गया हूँ और सबसे पहले video को आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, जो video देख रहे हो आपको इसी खुशी में पहले video को लाइक कर देना है और चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से subscribe करके इसके साथ बेल आएगा, ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और दोस्तों जो video देख रहे हो ना, सिंपली आपको सिंपली नीचे करना क्या है, जो video देख रहे हो यहाँ पे कमेंट बॉक्स में यहाँ पे कमेंट कर देना है voter id, ठीक है, ये एक कमेंट कर देना है। जैसे ही कमेंट कर दोगे voter id comment हो जाएगा। और दोस्तों अभी आपको करना क्या है, ध्यान से देखो, सिंपली आपको प्ले स्टोर पर चले जाना है। प्ले स्टोर पर जाके आपको सबसे पहले एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा voter id बनाने के लिए। तो आपको लिखना है वोटर हेल्पलाइन, ठीक है। ये ऐप का लोगो देख सकते हो, यही वो ऐप है। तो इस ऐप को जो कि यहाँ पे देख सकते हो election commission of india जो कि देख सकते हो, तो आपको सिंपली इस ऐप को यहाँ से इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। दोस्तों जैसे ही ऐप को इंस्टॉल करने के बाद ओपन करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो इस तरफ से आते हैं। तो आपको voter id कैसे बनाना है, इस तरफ से आप ऐप को जैसे इंस्टॉल करते हो इस तरफ से आएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पे कुछ डिस्क्लेमर है, फिर आपको I agree में क्लिक करना है, फिर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों नेक्स्ट में आप क्लिक कर दोगे, नेक्स्ट में क्लिक कर देने के बाद फिर यहाँ पे आपको आपका भाषा चॉइस करने के लिए बोल रहे हैं, तो अभी मैं इंग्लिश करता हूँ, तो आपको फिर इंग्लिश करके फिर गेट स्टार्टेड में क्लिक कर देना है। कर देने के बाद तो अभी आपको नए voter id बनाना है। अगर आपका 18 साल से ऊपर हो गया, फिर आपको करना क्या है, वोटर रजिस्ट्रेशन जो है इसमें आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन फ्रॉम 6, तो आपको इसमें क्लिक करना है, क्योंकि हम नया voter id बनाएंगे तो आपको भी बनाना है। तो न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे इसमें क्लिक करोगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा, न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन जो कि रेसिडिंग इन इंडिया, फिर ओवर्स, ओवरसीज वोटर रजिस्ट्रेशन। तो आपको करना क्या है, न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन जो कि रेसिडेंट इन इंडिया रेसिडिंग, तो आपको ये वाला इस पर क्लिक करना है। इसमें जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो hello my name is voter Mitra इस तरह से। तो आपको करना क्या है, सिंपली आपको इसमें क्लिक करना है। करने के बाद सिंपली लेट्स स्टार्ट में क्लिक कर देना है। और कर देने के बाद सबसे पहले आपको करना क्या है, simply enter your mobile number. आपको करना क्या है, आपका Mobile नंबर डाल देना है। जैसे मैं यहाँ पे मेरा Mobile नंबर डाल देता हूँ।
तो मैं यहाँ पे जैसे मेरा फ़ोन नंबर डाल दिया, डाल देने के बाद अभी मैं सेंड ओटीपी में क्लिक करता हूँ तो आपको भी यही प्रोसेस करना होगा। और फिर आपके नंबर पे एक ओटीपी आ जाएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हो ऊपर से यहाँ पे मेरे ओटीपी आ गया है और ये election commission of india से ये आ गया है और ये ओटीपी है five nine zero one two eight. तो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे O T P five nine zero one two eight, ठीक है। ओ टी पी डाल दिया, अभी वेरीफाई का ऑप्शन आएगा तो आपको भी यही प्रोसेस करना होगा। तो वेरीफाई में आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे फिर पूरी तरह से वेरीफाई हो जाएगा न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन। और फिर आपको करना क्या है, yes I I am applying for the first time. अगर आप पहली बार यूज़ कर रहे हो तो येस करना है, अगर आप पहली बार नहीं, इससे पहले और एक बार यूज़ किए थे तो दो नंबर पे क्लिक करना है। तो अभी हम नए कर रहे हैं तो आप भी नए कर रहे हो तो आपको yes I am applying for the first time, इसमें आपको येस में क्लिक करके फिर नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक कर दोगे फिर न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन, फिर are you citizen of India, आप क्या आप इंडिया में रहते हो, अगर हाँ तो जैसे येस एन इंडियन सिटीजन देख सकते हो रेजिडेंट इंडिया, जो कि yes an Indian citizen resident outside India, जो कि इंडिया में हो, इंडिया में इंडिया का आप इंडिया पे जन्म हो लेकिन अभी इंडिया के बाहर हो तो दो नंबर पे देना है। तो यहाँ पे आपको अभी अगर आप इंडिया पे रहते हो तो येस एन इंडिया सिटीज़न ये पहला येस देना है, ये रहने देना है। फिर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों कर देने के बाद स्टेट सिलेक्ट करना है, आप कौन सा स्टेट से बिलोंग करते हो, आप कौन सा स्टेट से रहते हो, जैसे बिहार, असम जो भी है, जो भी स्टेट है, तो सिलेक्ट स्टेट में आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ से अभी आसाम से हूँ तो मैं आसाम सिलेक्ट करता हूँ और जैसे ही आसाम सिलेक्ट किया तो फिर आपको आपका डेट ऑफ बर्थ देना है। तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ से पहले देख सकते हो 18 प्लस होना ज़रूरी है। अगर आपका 18 साल हुआ है तभी आप voter id apply कर सकते हो। और मैं बता दूँ अगर आपका 18 साल रनिंग चल रहा है तब नहीं होगा, 18 साल प्लस हो, होना होगा, मतलब 18 साल हो गया 19 साल होना होगा फिर जाके होगा। फिर डेट ऑफ बर्थ में आपका जितना भी डेट ऑफ बर्थ है वो दे देना है। तो मेरा डेट ऑफ बर्थ जो है मैं 2004 है, यहाँ पे मैं देता हूँ, मेरा 1996 है। और फिर यहाँ पे आ, एक तारीख फिर फरवरी मार्च का था, मार्च वन मार्च था मेरा डेट ऑफ बर्थ दे दिया, देख सकते हो फ्राइडे वन मार्च, ठीक है, ओके कर देता हूँ। और फिर जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ दे दोगे इस तरफ से आएगा। फिर select date of birth document, तो आप क्या डॉक्यूमेंट देना चाहते हो, जैसे टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट इसमें क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो पैन कार्ड अपलोड करने के लिए तो कर सकते हो, फिर ड्राइविंग लाइसेंस, फिर इंडियन पासपोर्ट, फिर पैन कार्ड, फिर आधार कार्ड। तो मैं अभी आधार कार्ड अपलोड करूँगा जो कि मेरा, तो आपको आ, आपका जो आपके पास जो भी है आधार कार्ड है या पैन कार्ड है तो दोनों से, या ड्राइविंग लाइसेंस है तो इन इस तरफ से, और नहीं तो मार्कशीट भी है फिफ्थ और एट्थ क्लास का तब भी हो, certificate of class ten and twelve issued by देख सकते सी बी एस ई, फिर आई सी एस सी, इस तरफ से स्टेट बोर्ड का तभी जाके होगा। तो मैं यहाँ पे आधार कार्ड का देता हूँ, तो आधार में क्लिक करता हूँ और जैसे आधार क्लिक किया फिर यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन आएगा, तो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। नहीं तो अगर आपके पास डिजी लॉकर है तो उससे भी कर सकते हो। तो डिजी लॉकर बहुत लोग नहीं जानते हैं, तो अपलोड का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन में क्लिक करना है।
तो यहाँ पे मैं अभी आधार जो सिलेक्ट किया था, चलो मैं आधार नहीं मिल रहा है, मैं पैन कार्ड देता हूँ। तो पैन कार्ड देने के बाद पैन कार्ड अपलोड करना होगा, फिर आपको अपलोड में क्लिक करना होगा। करने के बाद अगर आपका गैलरी पे पैन कार्ड का फ़ोटो है तब सही है, गैलरी से ले सकते हो। अगर नहीं है तो डायरेक्टली कैमरा पे क्लिक करना है, फिर अलाउ अलाउ दो बार कर देना है। कर देने के बाद डायरेक्टली यहाँ पे कैमरा आएगा तो कैमरा ओपन करना है। और करते ही यहाँ पर देख सकते हो ये कैमरा आ गया और यहाँ पर ये जो मेरा पैन कार्ड है देख सकते हो, तो यहाँ पर ये पैन कार्ड आ चुके हैं। तो सिंपली आपको करना क्या होगा, पैन कार्ड का फ़ोटो ले लेना होगा, ठीक है। तो पैन कार्ड का फ़ोटो अच्छी तरह से मैं ले लेता हूँ। तो देख सकते हो मैंने इस तरह से पैन कार्ड का पूरी तरह से अच्छी तरह से फ़ोटो ले लिया, तो आपको भी ले लेना है। लेने के बाद फिर यहाँ पे ये जो राइट का ऑप्शन देख रहे हो आपको राइट कर देना है और जैसे ही राइट कर दोगे, राइट कर देने के बाद सिंपली यहाँ पे आ, हो जाएगा। फिर आपको करना क्या है, सिंपली इसको जूम करके मतलब पूरी तरह से सिर्फ पैन कार्ड का जो है वो उतना ही रखना है, वो आपको ध्यान से देख लेना है, ठीक है, ध्यान से वो करना है। तो चलो ये मैं पैन कार्ड यहाँ तक आ, कर लेता हूँ और फिर इस तरफ से होने के बाद फिर राइट कर देना है और कर देने के बाद सिंपली ये अपलोड हो गया है, देख सकते हो जो कि अपलोड हो गया है। फिर ये देखो ये अपलोड हो गया है, ठीक है। और फिर यहाँ पे एज डिक्लेरेशन, जो कि यहाँ पे फिर एज डिक्लेरेशन मतलब आपका एज सही है कि नहीं, वो इसके लिए यहाँ पे पैन कार्ड है तो आपको फिर से पैन कार्ड ही अपलोड कर लेना है। वो बात हमेशा ध्यान पे सुनो। तो मैं सिंपली फ़ोटो लिया था तो गैलरी पे कैमरा पे मिल जाएगा, तो मैं रिसेंट रिसेंट पे आया और यहाँ पे देखता हूँ इमेज पे जाके और यहाँ पे कैमरा नहीं मिल रहा है। चलो मैं फिर से लेना होगा, तो मैं अपलोड में क्लिक करके फिर से कैमरा पे क्लिक करता हूँ, फिर कैमरा पे क्लिक करता हूँ और इस बार फिर से मैं आ, यही दे देता हूँ जो मतलब मेरा पैन कार्ड है, फिर से क्लिक कर लेता हूँ। तो देख सकते हो मैंने पैन कार्ड फिर से क्लिक कर लिया फ़ोटो और फिर आपको राइट कर लेना है। और यही प्रोसेस से आपको राइट कर देने के बाद सिंपली ये जो है इस तरह से फिर से आपको ये क्रॉप कर लेना है। मैंने जो इससे पहले बताया, मतलब एज का भी प्रूफ देना होता है कि आपका एज सही है कि नहीं, कि आपने फेंक दिया है कि नहीं, इस तरफ से देने के बाद फिर आपको करना क्या होगा, राइट कर देना है। जैसे ही राइट कर दोगे फिर इस तरफ से ये भी अटैच हो जाएगा। फिर आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में क्लिक कर देने के बाद please enter your personal picture, जो कि आपको एक फ़ोटो आपके पास है तो अपलोड पिक्चर में क्लिक करके फ़ोटो दे देना है। तो मैं यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या, उससे पहले मेल हो, मेल देके फिर अपलोड पिक्चर में क्लिक करके गैलरी में क्लिक जाना है। अगर आपके पास गैलरी में आपका फ़ोटो है तो सही है, अगर नहीं है तो आप तुरंत ही ले सकते हो। तो मेरे यहाँ पे है, जैसे यहाँ पे चलो ये सारा फ़ोटो नहीं होगा तो फिर से मैं अपलोड कर कैमरा में क्लिक करके फिर से फ़ोटो ले लेता हूँ मेरा। और अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक मेरा फ़ोटो ले लिया। फिर अभी मैं राइट कर लेता हूँ और इस तरफ से राइट कर देने के बाद सिंपली इस तरफ से राइट कर देना है। कर देने के बाद इसको आप क्रॉप कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इतना तक क्रॉप कर लेता हूँ, तो आपके हिसाब से क्रॉप करके फिर राइट कर देना है। कर देने के बाद देख सकते हो मेरा फ़ोटो हो गया। फिर आपको यहाँ पे इंटर योर नेम, तो आपको यहाँ पे आपका नाम डालना है। तो मैं यहाँ पे मेरा नाम है आसिफ, ठीक है, इंटर योर नेम, फिर नेम इन रीजनल, फिर यहाँ पे surname of applicant, surname अगर आपका नहीं है तो रहने देना है, फिर श्योर नेम इन रीजनल, फिर mobile नंबर आपका यहाँ पे ऑलरेडी है तो mobile नंबर इस तरफ से यहाँ पे दिखेगा। फिर ईमेल, आपका ईमेल दे देना है, तो मैं यहाँ पे मेरा ईमेल दे देता हूँ, ठीक है, ईमेल दे दिया। फिर डिस्प्ले ऑफ यहाँ पे ये सारा रहेगा, तो ये इस तरफ से अदर, ये फिर विजुअल, फिर ये सारा राइट कर देना है। फिर आपको करना क्या है, सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और जैसे नेक्स्ट पे click, enter your name, enter the name of relative, आपका रिलेटिव का नाम क्या है यहाँ पे देना है। फिर रिश्तेदार का नाम, मान लो आपका बाप का नाम यहाँ पे देना है, तो मेरा बाप का नाम मैं दे देता हूँ। और फिर रिश्तेदार का नाम, रिश्तेदार का नाम, ठीक है, enter the name of relative, sorry यहाँ पे रिलेटिव का नाम यहाँ पे देना, मैं देता हूँ फादर, फादर दे दिया। और रिश्तेदार का नाम यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, ये दे देना है। दे देने के बाद आ जाएगा। फिर यहाँ पे रिलेटिव इपिक नंबर ये ऐसे ही रहने देना है। फिर यहाँ पे रिलेशन टाइप आपका फादर है, मदर है, अदर है, तो फादर है मेरा दे दे दिया फादर का नाम। फिर नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। कर देने के बाद फिर यहाँ पे इंटर योर करंट एड्रेस, आप कहाँ पे रहते हो, जैसे इंटर हाउस नंबर, अगर आपका हाउस नंबर है तो दे दो, अगर हाउस नंबर नहीं है तो रहने दो। फिर इंटर योर हाउस नंबर, तो हाउस नंबर मेरा नहीं है तो आपका भी नहीं है तो रहने दो। फिर स्ट्रीट एरिया लोकेलिटी, आप कौन सी कहाँ पे रहते हो, जैसे मैं रहता हूँ Azad Nagar near M A S, मैंने मैं मस्जिद के पास रहता हूँ तो इसलिए दे दिया आज़ाद नगर नियर मस्जिद। फिर street area locality in region, तो यहाँ पे और एक क्या है यहाँ पे देख सकते हो, ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा। फिर यहाँ पे टाउन, टाउन कौन सी है, मैं यहाँ पे तो नागांव, नागांव, फिर आज़ाद नगर दे दिया। फिर town, town village Azad Nagar Nagaon, Nagar Nagaon. फिर post office, enter your post office, post office का जो नंबर है वो दे देना है seven eight two zero zero three मेरा है, तो आपका जो भी पोस्ट ऑफिस का नंबर दे देना है। फिर पोस्ट ऑफिस ये इतना ही रहने देना है। फिर पिन कोड जो है आपका पोस्ट ऑफिस का, वो भी पिन कोड फिर से दे देना है seven eight two double zero three. फिर area type, area type city town, town दे देना है। फिर यहाँ पे सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है टाउन का, जैसे मेरा है नागांव, ये आ गया, नागांव दे दिया। फिर यहाँ पे असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे ये दे देना है आपका जहाँ पे रहता है।
तो मेरा है यहाँ पे नगाँव, तो नगाँव दे दिया। जैसे नगाँव दे दिया, ठीक है। और टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट, यहाँ पे आप कौन सा डॉक्यूमेंट देना चाहते हो, जैसे यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। इस तरफ से इंडियन पासपोर्ट, फिर यहाँ पे नेशनल स्कॉलर, यहाँ पे बैंक, फिर लेटेस्ट, फिर यहाँ पे बहुत सारे हैं। तो इनकम टैक्स फिर यहाँ पे देख सकते हो। तो आपको आदर्श में दे देना है। देने के बाद आप पान कार्ड, पैन कार्ड जो है फिर से अपलोड कर सकते हो। तो पैन कार्ड आपको फिर से अपलोड करके यहाँ पे अपलोड में क्लिक करना है, फिर गैलरी कैमरा पे क्लिक करना है, फिर से कैमरा पे क्लिक करना है और जो पैन कार्ड है आपका वो पैन कार्ड फिर से फ़ोटो लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिर से पैन कार्ड का फ़ोटो ले लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे फिर से पैन कार्ड का फ़ोटो ले लिया। फिर आपको राइट कर लेना है और राइट कर देने के बाद फिर से आपको ये इस तरफ से क्रॉप करना है, ठीक है, जैसे आपको मैंने कहा था इस तरफ से पैन कार्ड का क्रॉप कर लेना है। और जैसे ही क्रॉप कर लोगे फिर आपको राइट कर देना है और कर देने के बाद ये आ जाएगा। फिर अभी आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद इंटर हाउस नंबर, अगर आपका हाउस नंबर नहीं है फिर यहाँ पे आपको ये देना है जो आपका, जो पिन, जो पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस का जो नंबर है, पोस्ट ऑफिस का नंबर, जैसे मेरा नंबर है seven eight two zero zero three, तो आपको लास्ट में जो मेरा zero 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 three है मैंने दे दिया। तो आपको अभी जो पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस का लास्ट तीन अंक दे देना है और देने के बाद फिर आपको यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। और ये तीन हो गया है। और फिर यहाँ पे enter name, name of applicant, date, आज कितना डेट है, पाँच तारीख बारह two thousand twenty one. Enter name, enter name पे आपका जो नेम है देना है। तो मेरा नाम है, मैं यहाँ पे दे देता हूँ, ठीक है। और फिर प्लेस, आप कहाँ रहते हो, मैं यहाँ पे देता हूँ नागांव, ठीक है। फिर डन कर देना है और जैसे ही डन कर दोगे फिर सिलेक्ट डेट, आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे बहुत ज़रूरी है देने के लिए। तो यहाँ पे जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो देना है। तो मेरा 1996 है, फिर जनवरी फरवरी मार्च वन मार्च है, ठीक है। तो ये देखो दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे ये 1997 हो गया है, 1996 मतलब एग्जैक्टली जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वही देना है, अगर गलत डालोगे तो नहीं होगा, ये मैं आपको बता देता हूँ। मार्च, चलो वन मार्च और ओके कर देता हूँ, देख सकते हो। फिर आपको डन में क्लिक कर देना है। जैसे डन में क्लिक कर दोगे फिर यहाँ पे आपके सामने आपका पूरी तरह से एक फॉर्म आ जाएगा जो आपने फिलअप किया है, ठीक है। जैसे मैंने फिलअप किया, देख सकते हो ये पूरी तरह से आ चुके हैं। तो आपको करना क्या है, फिर कॉन्फर्म में क्लिक कर देना है। जैसे कॉन्फर्म में क्लिक कर दोगे, कॉन्फर्म में क्लिक कर देने के बाद आपके पास यहाँ पे देख सकते हो your application has been submitted successfully on date पाँच तारीख बारह इतना आज मैंने अप्लाई किया। और योर रेफरेंस आईडी, ये जो आईडी ये है, ये आपको इस तरफ से बस स्क्रीनशॉट ले लेना है और फिर ये आईडी से आप ट्रैक कर सकते हो, तो ओके कर लेना है। ओके कर देने के बाद फिर अभी आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे ये जो एक्सप्लोर का ऑप्शन देख रहे हो, एक्सप्लोर में क्लिक करना है। फिर एक दो दिन हो गया या तीन चार दिन हो गया, फिर आपको यहाँ पे चेक स्टेटस देख सकते हो, जो कि इस तरफ से चेक स्टेटस में क्लिक करके यहाँ पे इसमें mobile नंबर देके फिर सेंड ओटीपी आएगा आपका जो नंबर है, फिर आपका कितना आया है, फिर जो एक रेफरेंस आईडी है वो आईडी देने के बाद आप पता कर सकते हो कि कब कितना आया है। तो ठीक है, इसी तरह से दोस्तों आप voter id apply कर सकते हो और 100% वर्क करता है, आपको घर पे दे।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाया कैसे मैंने एक ऐप की मदद से कैसे voter id apply किया और वो भी लाइव प्रूफ के साथ दिखाया, तो आप भी इसी तरह से मैंने वीडियो पे जैसे बताया वैसे ही आप बिल्कुल voter id आपके नाम पे अप्लाई कर सकते हो। तो कोई भी सवाल करना है इसके रिलेटेड आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कर सकते हो, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहो, जय हिंद।